Hello friends, welcome once again. हम अभी इन सेशंस में हम कर रहे हैं rules of stress, rules of stress, और हम इसके साथ साथ में ये भी देखते जा रहे हैं कि किस प्रकार जो है रूल्स, जो स्ट्रेस है वो आपके उच्चारण को, आपके प्रोनाउंसिएशन को किस तरह से डिटरमिन करता है, किस तरह से निर्धारित करता है। इसके साथ साथ में हम ये भी देखते जा रहे हैं। तो अब, अब, अब इन सेशन में हम स्ट्रेस के साथ साथ में हम फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन का भी अध्ययन कर रहे हैं। आज जो हम शब्द देने जा रहे हैं वो, अ, रूल्स नंबर थ्री है। Rule number, rule number three है। ये रूल क्या है? ये रूल उन शब्दों के साथ जुड़ा जाता है, जुड़ा हुआ है जो words, words ending with I O N, जो आई ओ एन यानी कि ऐसे शब्द जो आई ओ एन से खत्म हो रहे हैं, जिनके अंत में आई ओ एन आ रहा है। आपने देखा होगा बहुत सारे शब्द ऐसे हैं अंग्रेजी में जिसमें टी आई ओ एन से वो समाप्त होते हैं। उनका रूल क्या है? उनका रूल हम देख लेते हैं। उसका रूल है, इसकी स्ट्रेस पैटर्न का रूल है पेनल्टीमेट। क्या रूल है? पेनल्टीमेट। पेनल्टीमेट, इसको आप याद कर लीजिए, ये एक टेक्निकल शब्द भी है और बार-बार इसका यूज आगे भी आएगा। पिनल, पेनल्टीमेट, एंटी पेनल्टीमेट, इनका अर्थ क्या होता है? मैं इसका अर्थ बताता हूं। पेनल्टीमेट का मतलब होता है second last, second last, last but one, यानी कि पीछे से दूसरा, पीछे से दूसरा क्या? पीछे से दूसरा सेकेंड लास्ट क्या? क्या बात कर रहे हैं हम? सिलेबस की बात कर रहे हैं, सिलेबल की बात कर रहे हैं। तो सेकेंड लास्ट जो सिलेबल है उसके ऊपर स्ट्रेस लगेगा। यानी कि अब हम क्या देखेंगे, इसकी शुरुआत हम कहां से करेंगे? हम इसको, उस शब्द को पीछे से शुरू करेंगे। पीछे से शुरू करेंगे तो एक जो सिलेबल है क्या है, एक सिलेबल तो आपका कौन सा हो गया, ये टी, मान लो टी है, एस है, आई ओ एन, एक सिलेबल तो ये हो गया। तो इस सिलेबल को छोड़ देना आप, हमें स्ट्रेस इस पर नहीं लगाना है। इसके बाद में इससे पहले वाला जो स्ट्रेस है इसको हम कहते हैं, यहां पर स्ट्रेस लगेगा।
यहाँ पर स्ट्रेस लगेगा और उसको उसी ढंग से बोला जाएगा। तो हम यहाँ पर क्या रूल पेनल्टीमेट से हम क्या समझ रहे हैं? ऐसे शब्द जो आईओएन से समाप्त होते हैं, उनमें जो स्ट्रेस है वो पेनल्टीमेट पर लगता है। पेनल्टीमेट का अर्थ होता है पीछे से एक सिलेबल छोड़ दीजिए, उससे पहले वाला, यानी कि सेकेंड लास्ट स्ट्रेस सिलेबल पर इसमें स्ट्रेस लगता है। हम कुछ शब्द इसमें देख लेते हैं, जैसे एक शब्द को सबसे पहले मैं यहाँ पर जो पहले भी बता चुका हूं उसको उसी से मैं इसको यस, ये किससे समाप्त हो रहा है? T I O N. T I O N, ये इसमें दो वाउल्स हैं लेकिन साउंड केवल सिंपल अ है जो कम ज़ोर से बोला जाता है। तो आपका इसमें सिलेबस छाटना, सिलेबल छाटना है आपको, सिलेबल छाटना है तो आप यहां से शुरू करें। देखिए ये एक मा, मात्रा हो गई, आई, आई से एक वाउल हो गया तो ये एक आपका सिलेबल हो गया, फोर दूसरा सिलेबल हो गया, मे आपका तीसरा सिलेबल हो गया और शन आपका चौथा सिलेबल हो गया। अब अपन वापिस आते हैं रूल से बात करते हैं। ये एक सिलेबल है पूरा का पूरा अन वाला, इसको छोड़ दें आप। इससे पहले सिलेबल क्या है? इससे पहले का सिलेबल है मैं, तो म पर स्ट्रेस लग जाएगा। किस पर स्ट्रेस लग जाएगा? म पर। तो ये क्या हो जाएगा? इन्फ, क्या हो जाएगा? इंफॉर्मेशन। इसको देखें फोनेटिकली अगर आप लिखना चाहें, देखिए ये तो स्लैंटेड लाइन से इन फ, इन्फ, ये तो हो गया इन्फ। अब क्योंकि मैं स्ट्रॉन्ग साउंड है इसलिए मैं ही हो जाता है। क्या हो जाता है? मैं, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन। क्या हो गया ये? इंफॉर्मेशन। तो ये, ये आपका ये रूल बैठता है। और इस पे स्ट्रेस कहाँ लग रहा है? इस पर स्ट्रेस इस जगह लग रहा है, म पर लग रहा है। चलिए कुछ और उदाहरण हम देखें। बहुत एक अच्छा उदाहरण है। और फ्रेंड्स इस, इस जो ये जो उच्चारण है इसको हमें सही करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये बहुत अधिक ज्यादा, बहुत ज्यादा गलत बोला जाता है। ये अब इस पर भी बात करेंगे, इसका उच्चारण भी मैं लिख दूंगा आपको। ये शन है, शन है, आप इसको छोड़ दीजिए।
देखिए, अब इसके बाद में वॉल कहाँ आ रहा है? ये वॉल दो आ रहे हैं। लेकिन साउंड इसका क्या है? साउंड इसका एक ही साउंड है। वो क्या है? ए का साउंड है। क्या साउंड है? ए का साउंड है। तो ये दोनों तो इसमें सिलेबल ही कितने हैं? दो ही सिलेबल। एक एक ये सिलेबल है और एक ये सिलेबल है। तो यहाँ पर दो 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 ही सिलेबल है। तो अब पेनल्टीमेट रूल के अनुसार इसको छोड़ दीजिए। अब आपका किस पर लगा? स्ट्रेस क्वे पर। तो देखिए, अब जो फोनेटिकली अपन हम इसको लिखेंगे तो वो क्या लिखेंगे? ये बोला कैसे जाता है और सही कैसे बोला जाता है? ये है क्वे। क्या है? क्वे। ना तो ये क्यू है और अलग अलग मैं उस ढंग से नहीं बोलना चाह रहा हूं आपके सामने, लेकिन इसको काफी हद तक गलत बोला जाता है, इसको आप सुधार कर दें। क्वे क्या है ये? क्वे, क्वेश्चन, क्वे स क्वेस च करना है आपको, ये च और ऐसा भी लिखा जाता है और क्वेश्चन ऐसा भी लिखा जाता है। अ भी लिखे तो भी सही है और इस तरह से भी ये सही है। तो ये क्या हो गया? क्वेश्चन किस तरह से हो गया और इस पे स्ट्रेस कहां लगेगा? क पर लगेगा। तो इसको सही क्या बोला जाता है? It is pronounce like question. Question पूरा जोर आपको क पर लगाना है क्योंकि स्ट्रेस ही आपका क पर। अब हम बाकी सारे शब्दों को देख लेते हैं। देखिए ये शन है, एप्लीकेशन, ये शन है, इसको छोड़ दिया, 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 ये शन है, इसको छोड़ दिया। मेरे ख्याल से आप कर देंगे, खुद ही कर देंगे। अब अब इससे पहले वाला सिलेबल देखते जाइए और वहां पर स्ट्रेस लगाते जाइए। सो सिंपल। ये, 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 ये देखिए, ये एक ही मात्रा लग रही, ये किस पे लग रही, इस क पर लग रही है, तो ये आपका एक अलग सिलेबल हो गया। तो यहां पर आपका स्ट्रेस किस पे लग गया? क पर, सी पर नहीं, क्योंकि साउंड हम, हम we are talking about the sound only, जो साउंड है उसकी हम बात कर रहे हैं। फिर आगे बढ़े आप, ये शन छोड़ दिया, ये शन छोड़ दिया और हम, हमने ये, ये दिया, ये, ये सिलेबल बन रहा है न, और ये स्ट्रेस कहाँ लग जाएगा? इस न के ऊपर। अब ये देखिए, ये शन छोड़ दिया, अब किस स्ट्रेस किस पर लगेगा? लगेगा डक्शन। इंट्रो, इंट्रो नहीं है, not like that, मैंने कहा ना इस ये साउंड यहीं यहीं पर आके बढ़ेगा तो ये ये साउंड वीक हो गया। ये पूरा साउंड वीक है। अब यहाँ पर आप, आपके कहाँ पर लगेगा? ये ड पर लगेगा। Introduction intra intra introduction introduction हो गया। फिर ये शन है जयशन। ये क्या है? सिवाय सिविलाइजेशन तो ये आपका एक अलग सिलेबल हो गया, कौन सा? जयशन। फिर कंपोजिशन क्या हो गया? ज। तो ये आपके सिलेबल इन पे लग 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 गया है। इनके वापिस आप एक, एक बार और देख लीजिएगा, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ये कठिन बिल्कुल भी नहीं है। फिर आप देखिए कल्टीवेशन किस पे लगेगा? ये शन छोड़ दिया, इसके आगे का सिलेबल कौन सा है? वे वह पर। ये छोड़ दिया, आगे का इससे जस्ट पहले वाला सिलेबल कौन सा है? केशन। तो किस पर लग गया? क पर। फिर शन किस पे लगेगा? ये है नहीं और ये है। अब इस पे बताइए आप, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, देखें, पता नहीं, कोशिश करिए। देखिए अब ये तो छोड़ दिया हमने, अब ये मात्रा किस पर लग रही है? ये जो मात्रा है वो इस पर लग रही है, तो यहाँ पर ये दोनों अलग अलग हो जाते हैं क्योंकि ये इससे जुड़ा हुआ है और ये इससे जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर इसको साउंड इसका एक ही है, सजेशन, सजेशन, सजेशन। तो जैसे ही अपन ये कर रहे हैं तो ज पर यहाँ पर ये साउंड आ रहा है, तो ये क्या हो गया? स, सजेशन, सजेशन, इस तरह से। तो फ्रेंड्स आप हमने इस रूल नंबर थ्री में ऐसे शब्द जो टी आई ओ एन से समाप्त होते हैं उसमें किस तरह से पेनल्टीमेट, आप ये शब्द याद कर दें, पेनल्टीमेट यानी पीछे से दूसरे सिलेबल पर इसमें स्ट्रेस लगा जाता है। इस सेशन में इतना ही आज के लिए। जय हिंद, जय भारत।